प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने मंगलबार को कैश कांड को लेकर एक बार फिर से कॉंग्रेस पार्टी पर जोरदार हमला बोला है। प्रधान मंगलबार को अपने ओफिशियल हैंडल एक से वीडियो शेर किया है। इंकम टेक्स विभाग के टीम के उच्छा पेमारी के दोरान नोटों की गड़ियों से भरी अलमारी को भी दर्शाय गया है। इसके अलावा राहूल गांदी को नोटों की गड़ियों पर लेटा हुआ दिखाया गया है। मनी हिस्ट को लेकर सदन में चर्चा के दोरान केंद्रिय ग्रहमंत्री अमित्षा ने किस तरह से कॉंग्रेस को घेरा और क्या कटाक्ष किया आपको सुनाते हैं। अभी जारखंड में किसी MPK यहां मैं किस दलके हैं कहना नहीं चाहता पूरी दुनिया जानती हैं। इतनी सारी कैस मिली के बैंक के कैसियर कहते हैं हमने भी इतनी कैस कभी देखी नहीं है। गिंटे गिंटे पांच दिन हो गए, 27 मसीने गरम हो गई माने वर, गरम हो गई मसीने बंद हो गई, मगर अभी समाप नहीं होता है। और एक भी एक गमंड या गटमंड नने इसकी टिका भी नहीं की है, उसको सस्पेंड भी नहीं। मोहबत की दुकान पर करप्शन का कारोबार चल रहा है। कॉंग्रेस के आला कमान को गांदी खानदान को देश को ये बतलाना होगा, कि उनके एक सांसद के दस ठिकानों से दो सो करोड रुपे जो बरामद हुए और काउंटिंग अभी जारी है, ये कॉंग्रेस का नेता गांदी खानदान में किसका एटियम था। अब तक कॉंग्रेस पार्टी ने चुप्पी साध रखी है। ये भी सुनने में आये अख़बारों से कि पैसा इतना बड़ा था लूट का कॉंग्रेस के जनेता के घर में कि काउंटिंग की मशीने तक तूट गए। रासता जीवी पर आपको मिलती है देश दुरियां से जुड़ी एक से बढ़कर एक खबरें। आप भी जुड़िये हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबारा मत भूलिएगा।